जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study YouTube चैनल में। तो यहाँ पर BRO की तरफ से बड़ी अपडेट आई हुई है। BRO यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन भर्ती 2022 का जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। यहाँ पर टोटल पाँच सौ सड़सठ पदों पर ये भर्ती होने वाली है और इस भर्ती की पूरी अपडेट मैं आप लोगों को देने वाला हूँ, क्योंकि ये भर्ती जो है आप लोगों की इंडियन आर्मी के अंतर्गत आती है। और यहाँ पर जो है दसवीं से लेकर जो है आप लोगों के ट्रेड वाइज यानी आपका आईटीआई किया है, डिप्लोमा किया है, उस अकॉर्डिंग पोस्ट के अनुसार यहाँ पर वैकेंसी रखी जाती है। ठीक है, तो इस भर्ती की पूरी डिटेल्स हम जानते हैं, क्या इस भर्ती में आप लोगों की क्वालिफिकेशन रहने वाली है, ठीक है, क्या यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस है, सारी चीज़ें। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो रिक्रूटमेंट जो बोर्ड रहेगा वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन रहेगा यानी BRO. ठीक है, और यहाँ पर जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोगों का जीरो फोर दो हज़ार बाईस ये रहने वाला है और टोटल जो वैकेंसी है इसमें वो है आप लोगों की पाँच सौ सड़सठ। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे तो आप लोगों की ऑल इंडिया ये जॉब रहने वाली है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन क्या है वो आप लोगों को डिटेल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे तो आप लोगों के फॉर्म जो है आप लोगों को ऑफलाइन भरना है। ठीक है, फॉर्म जैसे ही आप लोगों को स्टार्ट होंगे, कैसे फिलअप करना है वो आप लोगों को वीडियो मिल जाएगा। अगर आपको चाहिए तो कमेंट ज़रूर करिएगा। अब यहाँ पर देखिए नीचे आप लोगों को पूरी डिटेल्स मैं दे देता हूँ। ये जो है फॉर्म जो आप लोगों के इकतीस बारह, ठीक है, यानी इकतीस दिसंबर 2022 से जो है आप लोगों के फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे ऑफलाइन भरना। ठीक है, अब लास्ट डेट आप लोगों की इसकी जो है लगभग 45 दिनों के भीतर जो है आप लोगों को ये फॉर्म जो है भरना या भिजवाना होता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए इसके लिए फ़ीस जो है सिर्फ पचास रुपये यहाँ पर लगने वाली है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए नीचे जो एज लिमिट रहेगी इस भर्ती की अठारह साल मिनिमम होना चाहिए और मैक्सिमम पच्चीस और सत्ताईस, यानी पोस्ट के अनुसार यहाँ पर जो है आप लोगों को एज दिया हुआ है। और अगर हम बात करते तो ओबीसी को यहाँ पर तीन साल, एसटी एससी को पाँच साल की जो है यहाँ पर छूट मिलती है। अब देखिए नीचे आते हैं, वैकेंसी की डिटेल्स देखते हैं किस तरीके से यहाँ पर वैकेंसी है। देखिए रेडियो मैकेनिक की अगर हम बात करते हैं तो टोटल जो है यहाँ पर दो पोस्ट रहेगी। ठीक है, ऑपरेटर कम्युनिकेशन की जो पोस्ट है वो आप लोगों की एक सौ चौवन पोस्ट है। ठीक है, उसमें अगर व्हीकल मैकेनिक की बात करते हैं तो दो सौ पैंतीस पोस्ट है। ठीक है, एम एस डब्ल्यू जो ड्रिलर है उसकी पोस्ट यहाँ पर ग्यारह रखी गई है। एम एस डब्ल्यू मैसन जो है उसकी पोस्ट एक सौ तीस रखी गई है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखेंगे एम एस डब्ल्यू पेंटर की जो पोस्ट है वो पाँच है, यानी टोटल कुल मिलाकर यहाँ पर पाँच सौ सड़सठ जो वैकेंसी है रहने वाली है, जिसमें जनरल के लिए आप लोगों की दो सौ चौवालीस, ठीक है, एस सी के लिए बयानवे और एस टी के लिए तीस, ओ बी सी के लिए एक सौ अड़तालीस और ई डब्ल्यू एस के लिए यहाँ पर तिरपन वैकेंसी रहने वाली है। ठीक है, अब नीचे आते हैं इसकी और डिटेल्स को हम देखते हैं। इसमें सिलेक्शन कैसे होता है इस चीज़ को जानना ज़रूरी है। देखिए इसमें आप लोगों की सबसे पहले रिटर्न एग्ज़ाम होती है, ठीक है, सौ नंबर की। उसके बाद आप लोगों का जो है फिजिकल होगा या स्किल टेस्ट होता है, ठीक है, आपके ट्रेड के अनुसार। अब यहाँ पर देखेंगे तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन, ये सिलेक्शन प्रोसेस इसका रहता है। तो इस भर्ती में अच्छा मौका है आप लोगों के लिए, ज़रूर इसका फॉर्म फिलअप करिएगा। ठीक है, अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।